नमस्कार दोस्तों SK House Plans में आप सभी का स्वागत है। आज मैंने आप सभी के लिए 25 फीट बाई 38 फीट का House Plan डिज़ाइन किया है। आप सभी को मेरा बनाया हुआ House Plan पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन का बटन दबाएँ जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, अगर आप भी अपने मकान का नक्शा बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे स्क्रीन पर दिए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार टू डी प्लान की पीडीएफ आपको मिलेगी, जिसका चार्ज आप व्हाट्सएप पर मालूम कर सकते हैं। आइए प्लान देखते हैं। ये हमने ग्राउंड फ्लोर प्लान तैयार किया है और इस साइड प्लॉट का साइज़ 25 फीट वाइड है, दूसरी साइड 38 फीट है। यहाँ पर हमने मेन गेट डिज़ाइन किया है। मेन गेट सिक्स फीट वाइड है और यहाँ से अंदर एंटर होते हैं तो ये हमारा पार्किंग एंड स्टेयर्स के लिए स्पेस रहेगा। 12 feet one inch by ten feet three inch. इसमें 12 फीट वन इंच यहाँ से यहाँ तक ये साइड और 10 फीट थ्री इंच ये साइड है। यहीं से फर्स्ट फ्लोर पर जाने के लिए हमने स्टेयर केस डिज़ाइन किया है। इसमें ये थ्री फीट वाइड स्टेयर्स हैं ऊपर की मंजिल पर जाने के लिए और नीचे यहाँ पर हम अपना टू व्हीलर पार्क कर सकते हैं और यहाँ से ये डोर रहेगा ड्राइंग रूम में जाने के लिए और दूसरा डोर लिविंग एरिया में जाने के लिए। ड्राइंग रूम में आते हैं तो ड्राइंग रूम का साइज है 11 feet by ten feet six inch. इसमें 11 फीट ये साइड है और 10 फीट सिक्स इंच ये साइड है। इसमें वेंटिलेशन के लिए हमने एक विंडो इस साइड डिज़ाइन किया और दूसरी विंडो इधर, और यहाँ पर हमने सोफ़ा सेट डिज़ाइन किया है और यहाँ पर आर्क प्रोवाइड किए और दूसरा डोर ये लिविंग हॉल वाला, इसमें यहाँ से पार्किंग एरिया की तरफ से है और एक इधर से हम दोनों तरफ से लिविंग हॉल में एंटर हो सकते हैं। और यहाँ हमने किचन डिज़ाइन किया है। किचन है seven feet nine inch by eight feet. इसमें सेवन फीट नाइन इंच ये साइड है और एट फीट ये साइड है। यहाँ पर गैस स्टोव और यहाँ सिंक डिज़ाइन किए और ये वेंटिलेशन के लिए हमने ये विंडो इधर डिज़ाइन की है। लिविंग हॉल में आते हैं तो लिविंग हॉल का एरिया है ये साइज है 11 feet by 14 feet three inch. इसमें 11 फीट यहाँ से यहाँ तक की साइड रहेगी और 14 फीट थ्री इंच यहाँ से यहाँ तक की साइड। यहाँ पर हमने डाइनिंग टेबल डिज़ाइन की है और ये वेंटिलेशन के लिए एक विंडो है। और पीछे की साइड में हमने बेडरूम डिज़ाइन किए हैं। ये मास्टर बेडरूम है, 12 feet one inch by 11 feet. इसमें 12 फीट वन इंच ये साइड है और 11 फीट ये साइड है। इसमें यहाँ पर कवर डिज़ाइन की है और इससे अटैच टॉयलेट है। ये five feet nine inch by six feet का, इसमें फाइव फीट नाइन इंच ये साइड और सिक्स फीट ये साइड है। इसका यहाँ वेंटिलेटर डिज़ाइन किया है और इस बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर ये विंडो डिज़ाइन की है। सेकंड बेडरूम है ये हमारा 11 फीट बाई 11 फीट का और इससे अटैच टॉयलेट है ये six feet by six feet का और इसमें वेंटिलेशन के लिए हमने एक विंडो यहाँ और दूसरी विंडो इस साइड डिज़ाइन की है। तो दोस्तों, आप सभी को ये हमारा बनाया हुआ House Plan पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।